हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, बोर्ड के द्वारा जो सामाजिक विज्ञान का पेपर वायरल किया गया है, इस प्रश्न पत्र का हल इस वीडियो में हम देखेंगे। फ्रेंड्स देखिए, आपको बता दें कि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, तो आप वीडियो को देखिए और उसको शेयर कीजिएगा और उसको लाइक कीजिएगा। फ्रेंड्स, हम इस वीडियो को लाइक का टारगेट रखते हैं कि कम से कम हंड्रेड लोग इसको लाइक करें, ठीक है, क्योंकि वीडियो बनाने में फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, ठीक है। देखिए, आपको जो सामाजिक विज्ञान का पेपर होने वाला है, तीन मार्च को सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए, जैसे सामाजिक विज्ञान है तो इसके लिए आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, जिसमें पंद्रह मिनट क्या होगा कि आपको पेपर पढ़ने के लिए समय दिया जाता है, ठीक है। और जो सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा सत्तर नंबर का पेपर होगा, जिसमें से बीस बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे और पचास नंबर का लिखित प्रश्न रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो है फ्रेंड, जो बोर्ड के द्वारा प्रश्न वायर प्रश्न पत्र जो वायरल किया गया है, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट इसी में से सवाल पूछेगा। इन सभी सवालों को आप अच्छे प्रकार से देखिए और उसे याद भी कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें आपको आप सिंपल भाषा में भी समझाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, आपका ये खंड अ है, जिसमें से आपको 20 नंबर का बहुविकल्पीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का रहेगा, ठीक है। इसमें पहला प्रश्न आपका देखते हैं कि निम्न में से कौन 1815 की वियना संधि से संबंधित है। इसका ऑप्शन है Bismarck, Napoleon, Duke Metternich, Giuseppe Mazzini. तो फ्रेंड्स, इसमें से कौन सा सही है? देखिए फ्रेंड्स, 1815 की वियना संधि से जो संबंधित है नेपोलियन है, तो इसका सही जवाब होगा नेपोलियन। फ्रेंड्स, जिसका आंसर आपको पहले से पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी साथ में लिखते रहिएगा, ठीक है, जिससे आपको प्रश्न का आंसर तुरंत याद हो जाए, ठीक है। देखिए, आपका अगला सवाल है कि सत्ता की साझेदारी के बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व है। देखिए, बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व क्या है, जिसका ऑप्शन आपके सामने था, सभी जाति समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा की गई, सभी जाति समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा नहीं की गई, संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, जो बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व है ये था कि संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया। तो इसका सही जवाब होगा स, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि 1928 से 1934 के बीच भारत में गेहूं की कीमत 50% तक क्यों गिर गई, जिसका ऑप्शन है बाढ़ के कारण, सूखे के कारण, महामंदी के कारण, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए 1928 से 1934 के बीच भारत में गेहूं की कीमत में जो 50 प्रतिशत की कमी हुई थी वो महामंदी के कारण आई थी। तो इसका सही जवाब होगा महामंदी। तो तीसरे प्रश्न का सही जवाब होगा महामंदी। आपका अगला प्रश्न है, ब्रेटन वुड्स नामक संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? जिसका ऑप्शन है अमेरिका में, यूरोप में, अफ्रीका में या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स ब्रेटन वुड्स नामक संस्थान जो है आपका अमेरिका में स्थित है, तो इसका सही जवाब होगा अ। तो ब्रेटन वुड्स नामक संस्थान कहाँ पे है? अमेरिका में है। फ्रेंड्स ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स देखिए आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है? जिसका ऑप्शन था कठोर संविधान, शक्तियों का केंद्रीकरण, संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन या सर्वोच्च न्यायालय। तो फ्रेंड्स लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है। तो फ्रेंड्स कठोर जो संविधान है आपका संघीय सरकार से संबंधित नहीं है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा कठोर संविधान। आपका अगला सवाल है कि निम्न में निम्नलिखित में से सामाजिक विभाजन का कारण क्या है, यानी किसके कारण समाज का विभाजन होता है? इसका ऑप्शन है धर्म, भाषा, अ और ब दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। फ्रेंड्स समाज सामाजिक विभाजन का जो कारण है वह धर्म के कारण समाज का विभाजन हुआ है, भाषा के कारण भी समाज का विभाजन है हुआ है। तो इसका सही जवाब होगा अ और ब दोनों सही है। आपका अगला सवाल है, यदि हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका अर्थ होता है, देखिए जिसका ऑप्शन है समाज में स्त्री और पुरुष की असमानता भूमिका है, स्त्री और पुरुष के मध्य जैविक भिन्नता, बालक और बालिकाओं की संख्या में असमानता या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स लैंगिक विभाजन का अर्थ है कि समाज में स्त्री और पुरुषों की असमान भूमिका है, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा अ। आपका अगला सवाल है कि राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ? फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट सवाल है, आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट भी हो चुका है, ठीक है। तो राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ है? तो देखिए ऑप्शन है जर्मनी से हुआ है या इटली से हुआ है या फ्रांस से हुआ है या ब्रिटेन से हुआ है। तो राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ है सर्वप्रथम आपका फ्रांस देश से हुआ है, तो इसका सही जवाब होगा फ्रांस देश। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है, ड्यूक मेटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना है? जिसका ऑप्शन था Rousseau, Calvin, Victor Emmanuel, Giuseppe Mazzini. तो देखिए फ्रेंड्स ड्यूक मेटरनिख ने हमारे सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन जूसेपी मेत्सिनी को माना है, तो इसका सही जवाब होगा जूसेपी मेत्सिनी। आपका अगला सवाल है, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है क्योंकि, क्योंकि यह देखिए ऑप्शन है नागरिकों में समानता को बढ़ावा देती है, व्यक्तियों की गरिमा को बढ़ावा देती है, अ ब दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा अ एवं ब दोनों। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि मृदा किस प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है, जिसका ऑप्शन है नवीकरण योग्य संसाधन, अनवीकरण योग्य संसाधन, जैव संसाधन या संभावी संसाधन। तो मृदा किस प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है? तो मृदा जो है आपका जैव संसाधन है। तो फ्रेंड्स मृदा क्या है? जैव संसाधन। तो इसका सही जवाब होगा जैव संसाधन। आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से पंजाब में भूमि संकुचन के मुख्य कारण क्या है? यानी आपको बताना है कि जो पंजाब में भूमि संकुचन के मुख्य कारण क्या है, जिसका ऑप्शन है गहन खेती, वनोन्मूलन, अधिक सिंचाई, अति पशुचारण। तो पंजाब में भूमि संकुचन का मुख्य कारण है अधिक सिंचाई। तो इसका सही जवाब होगा अधिक सिंचाई। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य की शिशु मृत्यु दर निम्नतम है? जिसका ऑप्शन है केरल का, बिहार, पंजाब, हरियाणा। देखिए फ्रेंड्स, भारत के किस राज्य के शिशु मृत्यु दर निम्नतम है? तो वह केरल राज्य का है। तो इसका सही जवाब होगा केरल। आपका अगला सवाल है कि सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो फ्रेंड्स जिसका ऑप्शन है रोजगार की परिस्थितियाँ, आर्थिक क्रिया की प्रकृति, उद्यम का स्वामित्व, किसी उद्यम में काम कर रहे श्रमिकों की संख्या। तो फ्रेंड्स सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्रों को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो उद्यम का स्वामित्व के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। तो इसका सही जवाब होगा उद्यम का स्वामित्व। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है भूक्षरण से क्या तात्पर्य है? ठीक है, जिसका ऑप्शन है भूमि का अनुपजाऊ होना, भूमि का दलदली होना, भूमि का उपजाऊ होना, भूमि का योजनाबद्ध योजना। ठीक है, तो इसमें कौन सा होगा फ्रेंड्स? इसका सही जवाब होगा फ्रेंड्स भूमि का अनुपजाऊ होना। तो भूक्षरण से जो तात्पर्य है भूमि का अनुपजाऊ होना, तो इसका सही जवाब अ होगा। आपका अगला सवाल है गोंडवाना कोयला का जमाव किस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है? इसका ऑप्शन है दामोदर घाटी, सोन घाटी, महानदी घाटी, चंबल घाटी। तो गोंड गोंडवाना कोयला का जमाव जो होता है फ्रेंड्स चंबल घाटी में नहीं पाया जाता है। तो इसका सही जवाब होगा चंबल घाटी। आपका अगला सवाल है फ्रेंड्स, भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा है? इसका ऑप्शन है उपज का ज़्यादा सामर्थ्य मूल्य, वह अपने बच्चों को विदेश के में बसा सकें, अधिक मजदूरी, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा अधिक मजदूरी।
आपका अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार अवरोधकों का लक्षण नहीं है? जिसका ऑप्शन है सरकार विदेश व्यापार को नियमित करने के लिए व्यापार अवरोधकों का प्रयोग कर सकती है, सरकार यह निर्णय ले सकती है कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयातित होनी चाहिए। अगला है विश्व व्यापार संगठन व्यापार अवरोधकों को बढ़ावा देती है। अगला है अधिकतर देश व्यापार अवरोधकों का प्रयोग अपने घरेलू उद्योग की सुरक्षा के लिए करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि कौन सा व्यापार अवरोधकों का लक्षण नहीं है, तो इसका सही जवाब होगा विश्व व्यापार संगठन व्यापार अवरोधकों को बढ़ावा देता है। आपका अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है? इसका ऑप्शन है कोयला, भूतापीय ऊर्जा, अ एवं ब दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ भी परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है, वो है आपका भूतापीय ऊर्जा। तो इसका सही जवाब होगा भूतापीय ऊर्जा। आपका अगला सवाल है कि वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश पर क्या प्रभाव पड़ा? ठीक है, देखिए ऑप्शन आपका इसमें है बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हुई। अगला है बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भारत की विदेश व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण। अगला है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हुई या उपयुक्त में से सभी। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा उपयुक्त में से सभी। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स खंड ब के अब प्रश्न को देखते हैं जो आपका लघु एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा। ठीक है, देखिए आपको इसमें कितने नंबर का प्रश्न है, पचास अंक का। ठीक है, देखिए आपका इसमें प्रश्न दिया रहेगा, इस प्रकार से दो प्रश्न देंगे, इन दोनों में से कोई एक प्रश्न ही करना रहेगा। फ्रेंड्स ये आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स। ठीक है, इसको आप क्या कीजिएगा कि इसको नोट करके इसका आंसर आप लिख लीजिएगा। ठीक है, देखिए प्रथम विश्व युद्ध के बाद होने वाले महामंदी के कारणों की समीक्षा कीजिए। इसमें से या 1928 1934 के मध्य होने वाले महामंदी के भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रभावों की समीक्षा कीजिए। इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न का ही आंसर आपको देना है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न इस प्रकार से रहेगा कि सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा, इस कथन की विवेचना की। इन दोनों में से कोई एक भी प्रश्न का आंसर देना है आपको। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है कि आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा का आधारभूत आवश्यकता है, इस कथन के परिप्रेक्ष्य में ऊर्जा संरक्षण हेतु अपनाए जाने वाले उपायों पर अपना मत स्पष्ट कीजिए। इसमें से या इस दोनों में से प्रश्न पढ़ लीजिए, इन दोनों में से किसी एक प्रश्न का ही एक आपको उत्तर देना रहेगा बोर्ड के एग्जाम में। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए आपका अगला है बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अपने उत्पाद की उत्पादन लागत कम बनाए रखने के लिए किस प्रकार का प्रबंध करती है, विवेचना कीजिए। या अच्छे बाजार के प्रमुख लक्षणों की संक्षेप में विवेचना कीजिए। इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। देखिए अब फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, उत्तर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, ठीक है, डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, जो छः छः नंबर का आपका प्रश्न पत्र है, ठीक है। देखिए पांचवा नंबर का है कि महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे, इसे उन्होंने क्यों स्थगित कर दिया। कितने नंबर का है? छह नंबर का, ठीक है। सत्याग्रह, इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है, ठीक है। दोनों का मत लिख दीजिएगा, दोनों का लिखेंगे तो किसी का नंबर आपको नहीं मिलेगा, तो दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको लिखना है। अगला है कि लोकतांत्रिक सुधार का क्या अर्थ है, इसके लिए उठाए जा सकने वाले किन्हीं चार कदमों का उल्लेख कीजिए। इसमें से या इस वाले में से दोनों, दोनों में से किसी एक का ही आंसर देंगे तो आप कितने नंबर पाएंगे, छह नंबर पाएंगे, ठीक है। देखिए आपका अगला है वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, वैश्वीकरण का कृषि पर पड़ने वाले प्रभावों का वर्णन कीजिए। इसमें से इन दोनों में से किसी एक का कीजिएगा, छह नंबर का। देखिए फ्रेंड्स, आपको इस प्रकार से बता रहे हैं कि आप देख के समझ जाएंगे कि कैसा बोर्ड के द्वारा जो वायरल पेपर है किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। आपका अगला है कि असंगठित क्षेत्र के श्रमिक सामाजिक भेदभाव के भी शिकार हैं, क्या आप इस कथन से सहमत हैं, कारण सहित उत्तर लिखिए। इन दोनों में से किसी एक का आंसर लिखना था। चलिए अगले प्रश्न पत्र को दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मानचित्र से संबंधित प्रश्न है, क्या है कि निम्नलिखित कथनों स्थानों को भारत के रेखांकित मानचित्र पे डॉट चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाई, सही नाम और सही अंकन हेतु आधा आधा नंबर एक बटा दो एक बटा दो अंक निर्धारित करेगा। देखिए पहला प्रश्न है कि वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, देखिए इसका आंसर यहाँ पे आपको बता देते हैं, ये आपका हुआ था अमृतसर, अमृतसर पंजाब में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? अमृतसर पंजाब में, ठीक है। देखिए अगला है वह स्थान जहाँ जहाँ से गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया, तो ये है इसका आंसर डांडी, ठीक है। कहाँ से प्रारंभ किया था? डांडी से। आपका है वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों ने आंदोलन किया था, वो आपका है कि नादिया जिला है। कौन सा है? नादिया, देखिए नादिया जिला कहाँ पे है? नादिया जिला कहाँ पे है? नादिया जिला है बंगाल में है, ठीक। फिर इस वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था, तो ये कहाँ से हुआ था? अहमदाबाद से, अहमदाबाद से, ठीक है। फिर आपका है वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, कहाँ पे हुआ था फ्रेंड्स? तो ये हुआ था आपका नागपुर, नागपुर ठीक है। तो ये क्या देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका आंसर बता दी, इसको आपको मानचित्र भारत के नक्शा पे इसको आपको दिखाना था, ठीक है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये दृष्टिबाधित है, जिसको दिखाई नहीं देता उसके लिए, जो दृष्टिबाधित है उसके लिए था, तो आपको ऊपर वाला प्रश्न का आंसर देना था, यहाँ से देना था, इसका देना था, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला है कि मानचित्र कार्य, यानी मानचित्र पे दिखाना है आपको कि निर्देश दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए, इसको दर्शाना है, ठीक है। देखिए पश्चिम बंगाल का उद्यान, यानी एक पश्चिम बंगाल के उद्यान को आपको मानचित्र पे दिखाना था, या इसका आंसर आपको बता देते हैं कि इसका क्या होगा, गोरु गोरुमारा होगा, ठीक है। क्या है, गोरू मारा, ठीक, गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान है। क्या है, राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान है। नर्मदा नदी पर बना बांध, एक नर्मदा नदी पर कौन सा बांध है उसका नाम देख लीजिए आप, तो इसका नाम है सरदार सरोवर बांध। कौन सा है, सरदार सरोवर बांध, ठीक है। कौन सा बांध है, सरदार सरोवर बांध है। महानदी चिन्ह द्वारा नाम सहित दिखाना था, महानदी को दिखाना है फ्रेंड्स भारत के नक्शा पे। झारखंड का एक कोयला क्षेत्र का नाम बता देते हैं आपको, तो कोयला क्षेत्र है झरिया, इसको याद रखिएगा, झरिया जो झारखंड में कोयला एक क्षेत्र है। भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक पत्तन का नाम, तो देखिए फ्रेंड्स एक पत्तन का नाम बता दें हल्दिया, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा हल्दी। और ये कहाँ पे है, पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल। हल्दिया कहाँ पे, पश्चिम बंगाल में है। तो फ्रेंड्स ये आपका टोटल आपका जो सामाजिक विज्ञान का पेपर था उसका हल था, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।